फर्स्ट क्वेश्चन देखिए, फर्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, परसेंटेज का है, किसका है, प्रतिशत का। फर्स्ट क्वेश्चन है, क्या कहता है कि कि अगर किसी वस्तु का ये है सोलह सही दो बटे तीन प्रतिशत, सोलह सही दो बटे तीन प्रतिशत इसी में जोड़ दिया जाए तो उनचास सौ पचास बनता है। वास्तविक संख्या ज्ञात कीजिए, वास्तविक संख्या ज्ञात करनी है, ठीक है। हमें पता है कि सोलह सही दो बटे तीन प्रतिशत, अगर इसका फ्रैक्शन बनाओगे तो एक बटे कितना आएगा, छः, कितना आएगा, एक बटे छः। यानी हम कह सकते हैं कि छः का सोलह सही दो बटे तीन प्रतिशत कितना है, एक है। और छः क्या मेरी वास्तविक संख्या, ठीक है, छः क्या हमारे पास वास्तविक संख्या। अब वास्तविक संख्या छः है और छः में कितना जोड़ना है, सोलह सही दो बटे तीन प्रतिशत, वो कितना होता, एक निकाल लो। छः का आप सोलह सही दो बटे तीन प्रतिशत निकालो तो छः है, सोलह तिया अड़तालीस और दो कितना हो जाएगा, पचास बटे तीन, प्रतिशत हटाएंगे तो बटे में सौ, ठीक है, पचास दूनी सौ, तीन दूनी छः कट गया, कितना बच गया, एक। तो हम कह सकते हैं छः का सोलह सही दो बटे तीन प्रतिशत कितना होता है, एक। अब देखो या वास्तविक संख्या क्या संख्या में संख्या का सोलह सही दो बटे तीन प्रतिशत जोड़ने पर कितना हो जाएगा, छः और एक सात बटे में छः। ये हमें निकालनी है, उसने ये की वास्तविक संख्या निकालो, ये निकालनी है हमें, ठीक है। और जोड़ने के बाद वो कितनी हो जाती है, उनचास सौ छप्पन हो जाती है। सात से कैंसिल करो, सात से सात सात उनचास, जीरो सात आठ छप्पन, यानी एक यूनिट का मान कितना निकल गया है, सात सौ आठ। आपको कितना चाहिए, छः यूनिट का मान, तो सात सौ आठ, ठीक है। तो छः से अगर गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा, छः अट्ठे अड़तालीस, ठीक है ना, और छः सत्ते बयालीस। तो वास्तविक संख्या कितनी निकल के आएगी, बयालीस सौ अड़तालीस। तो कितना आपका बयालीस सौ अड़तालीस, बी ऑप्शन क्या है आपका सही है। देखिए सेकंड नंबर क्वेश्चन देखिए कहाँ से है, लाभ और हानि से, प्रॉफिट प्रॉफिट एंड लॉस से है। क्या कहता है कि छः सौ तीस रुपये में साढ़े बारह प्रतिशत के लाभ पर बेची गई किसी वस्तु वस्तु का क्रय मूल्य ज्ञात कीजिए। क्या निकालना है, क्रय मूल्य, यानी जितने में वो खरीदी है, सीपी निकालना है हमें, ठीक है। ठीक है, तो देखो प्रॉफिट कितना उसे बारह पॉइंट पाँच प्रतिशत है, ठीक है। बारह पॉइंट पाँच प्रतिशत का फ्रैक्शन बनाएंगे तो कितना आएगा, एक बटे आठ। और जो एक बटे आठ है ना, ये आठ क्या है आपका सीपी है, यानी कॉस्ट प्राइस है। और आठ का साढ़े बारह परसेंट कितना है, एक। क्यों, जो प्रॉफिट और लॉस होता है वो हमेशा किस पर होता है, क्रय मूल्य पर होता है, ठीक है। यानी कोई चीज़ मैं कितने की, आठ की खरीद के लाया, एक के प्रॉफिट पे बेची तो कितने में बेची, नौ, नौ बटे आठ। ये क्या तेरा, ये है कॉस्ट प्राइस यानी क्रय मूल्य, और ये क्या हमारा एसपी, एसपी बोले तो आपका सेलिंग प्राइस या विक्रय मूल्य, ठीक है। तो कितना, और रियली उसने बेची कितने में है, छः सौ तीस रुपये में, तो नौ यूनिट बराबर कितने के हो जाएगा, नौ यूनिट हो जाएगा आपका छः सौ तीस के। अब एक यूनिट का मान निकालो तो कितना हो जाएगा, एक सात सत्तर तिरसठ, नौ सात तिरसठ, एक यूनिट का मान हो जाएगा सत्तर। अब आपको आठ यूनिट का मान निकालना है, गुना में सत्तर करना है, तो कितना हो जाएगा, सात आठ छप्पन, यानी पाँच सौ साठ रुपये। तो कितने में खरीद के लाया था वो, पाँच सौ साठ रुपये में। तो आपका ए ऑप्शन सही है। देखिए थर्ड नंबर क्वेश्चन, देखिए थर्ड नंबर क्वेश्चन आपका क्या है, टाइम एंड वर्क से है, कार्य और समय से है। क्या कहता है क्वेश्चन कि दो व्यक्ति हैं, ए और बी है, ठीक है। तो ए कितने में, दस दिन में, और बी कितने में आपका बारह दिन में किसी काम को करता है। एलसीएम ले लो साठ, तो दस छिक्के साठ और बारह पंजे साठ, यानी ए की कार्य क्षमता कितनी है छः और बी की कार्य क्षमता कितनी है पाँच है। ए, ए और बी ने साथ मिलकर काम करना शुरू किया, ये ए है ये बी है, ये दोनों साथ मिलकर काम शुरू करते हैं और तीन दिन बाद ए काम छोड़कर चला गया, यानी तीन दिन तक तो ए और बी ने काम किया। और ए और बी एक दिन में कितना काम करते हैं, छः पाँच ग्यारह, जोड़ लो कार्य क्षमता कितना हो गया तैंतीस। अब ए क्या हुआ, ए काम छोड़कर चला गया, तो काम को कौन करेगा, बचे काम को बी। टोटल काम है कितना साठ, उसमें से काम दोनों ने कितना कर दिया तैंतीस, तो काम कितना बचा आपका सत्ताईस काम बचा। अब ये सत्ताईस काम को कौन करेगा, बी करेगा, और बी एक दिन में कितना काम करता है पाँच, तो बटे में पाँच, तो पाँच पंजे पच्चीस, पाँच सही दो बटे पाँच। देखो तीन दिन तो यहाँ पे खर्च हुए हैं, ठीक है, तीन दिन तो यहाँ पे खर्च हुए, थ्री डेज, और बी को कितना टाइम लगा है पाँच सही दो बटे पाँच, क्योंकि क्वेश्चन में उसने कहा है कि काम को पूरा होने में कुल कितना समय लगेगा, तो तीन दिन तो दोनों ने मिलकर किया है, प्लस जो बचा हुआ काम है वो किसने किया है, बी ने, कितने दिन में, पाँच सही दो बटे पाँच दिन में। इनको जोड़ दो तो कितना हो जाएगा, पाँच और तीन आठ, आठ सही दो बटे पाँच, ठीक है, तो कितना हो जाएगा आठ पंजे चालीस और दो बयालीस बटे पाँच दिन। तो पूरा काम कितने दिन में ख़त्म हो जाएगा, बयालीस सही पाँच बयालीस बटे पाँच दिन में, यानी बी ऑप्शन आपका करेक्ट ऑप्शन है, दूसरा नंबर, ठीक है। इसका शॉर्ट देखो, शॉर्ट क्या कहता है, शॉर्ट जरूरी है। शॉर्ट क्या कहता है, शॉर्ट है आपको क्या करना है एग्जाम में, ये देखना है भाई ए कितने दिन में करता है, दस दिन में करता है, बी कितने दिन में करता है, बारह दिन में करता है। एलसीएम ले लो साठ और कितना दस छिक्की साठ और बारह पंजे साठ, ठीक है। अब टोटल काम कितना है, साठ काम है, ठीक है, और उसमें क्या है कि तीन दिन बाद ए ने एक काम छोड़कर चला गया, यानी ए ने कितने दिन तक काम किया, ए ने सिर्फ कितने दिन तक, तीन दिन तक काम किया। तो ए ने तीन दिन तक काम किया और ए एक दिन में कितना काम करता है, छः, छः तिया अठारह काम। तो एक ने जो तीन दिन में काम किया उसका काम निकाल दो आप, ठीक है, निकाल दोगे तो कितना बचेगा, ए बचेगा आपका आठ बयालीस बचेगा। ठीक है, अब ये बयालीस काम को कौन करेगा भाई, एक हिस्से का काम तो निकल गया, अब ये बयालीस काम को कौन करेगा, बी करेगा। और कब से कब तक, फर्स्ट डे से जब से काम शुरू हुआ है और दूसरा कहाँ से एंड तक, जहाँ तक काम ख़त्म हुआ है। तो बयालीस दिन में काम ख़त्म हुआ, बी ने काम को किया पहले दिन से आखिरी दिन तक। अब जो व्यक्ति पहले दिन से आखिरी दिन तक जो काम करेगा वही तो काम को पूरा होने में कुल समय लगेगा। तो आपका कौन सा बी ऑप्शन सही है, एक ये तरीका है।